नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका अनेकेडमी लाइद में। नमस्तों स्वागत है आपका अनेकेडमी लाइद में। शुरू करते हैं इतिहास के ये तीन से चार बार्ट होंगे और उसके बाद जो है हम लोग कवर करेंगे UP special और आर्थिक जो आकड़े होते हैं उनके बारे में हम देखेंगे तो पहला प्रसमें दोस्तों आप लोग comment box में जो है उत्तर भी इसके करते रहिएगा और मैं इसको detail explanation करूँगा पुर्दगाल के संदर में नेम कथनों पर विचार कीजिए पहला कथन क्या है दोस्तों पहला कथन में वास्को डिगामा पुर्दगाल के शाशक डॉन हेंडी के प्रतनित के रूप में भारताया था दूसरा ये है कि पुर्दगालियों ने प्रथम फैक्ट्र हैं तो आपको उत्तर बताना है इंग्लिश में भी तेंगले हैं भी तू दा पुर्दगीज कंसीडर दा फॉलोंग स्टेट्मेंट पास्को डिगामा खेम पु इंडिया आज रिप्रेजेंट्री और पुर्दगाल्स रूरल डॉन हैंडिक अग्लिज इस्तब्लिश इस्त सी यानि कि एक और तीन वास्को डिगामा जो पुर्दगाल के जो है थे और वो भारत में जो है हेंरी जो थे उनके प्रतिनिदिके रूप में आये थे उत्तरमासा अंतरीब के मात्यम से और ये माना जाता है कि काली कट पर वो 1498 से में पहुँचे थे तो उनके द्वारा जो है ये माना जाता है कि शाशक हेंडरी जो था उन जो समय जो है खोजों का जो काल चल रहा था उसके अंतरगती आया था पुर्दगालियों ने जो पहली फैक्ट्री अस्थापित की थी हाला कि 1501 में दुबारा ये आता है वास्को डिगामा और जमोर जो इंद नामक साशक से उस वह पहली बार मिला था तो वह 1505 में न अस्थापित करके 1503 में अस्थापित की थी तो ये exact जो है कई बार प्रस्म पूछा गया है पंदरस हो तीन में पहली factory कहाँ पर अस्था पित हुई थी कोचीन में कोचीन जो कोची है आज केरल का तो पुर्दगालियों का की पहली factory और तो ये दूसरा वाला statement जो है आपका ये गलत है और तीसरा है पूर्द गालियों को मराठ और मुगलों से विरूद करना ही पड़ा था तो यह सही है आपका उत्तर हो जाएगा एक और तीन आगे हम देखते हैं दोस्तों अगला प्रस्न अगले प्रस्न से पहले जो है हम कुछ इंफरमेशन हैं जिसको देख लेंगे दोस्तों यह पहला भाग है स्रिंखला का इस स्रिंखला में हम लोग देखेंगे दोस्तों अगर आपको अनेकेडमी पे सब्सक्रिस्टन लेना है तो घर बैठे आप त्यारी कर सकते हैं इसके फायदे मैं पता देता हूँ और लाइब डाउट क्लेरिंग सेशन्स होते हैं पाड़े आपको 17 रुपए खर्श करने पड़ते हैं स्टॉक्शर लाइब क्लासेज होते हैं फ्री स्पेसल क्लासेज होती हैं जिसमें ठेर सारे कोर्सेज हैं आप पाँच बजे 5 पीम पे डेली आप मुझे आनेक एडमी पे फॉलो करके ये फ्री क्लासेज का इंज्वाइ कर सकते हैं इसकी कॉस्ट जो बहुत ही कम है जैसे कि हम लोग यूटूब पे भी कोर्स कराते थे तो लगबग 12,000 आपका पर एयर का कॉस्ट आता था लेकिन यहाँ पर 2 साल की जो कॉस्ट है वो 75-100 रुपए मात्र है और साथ ही साथ आप देखेंगे कि एक साल की आप 63-100 छे महिने का अगर सब्सक्रिप्शन आप लेना चाहते हैं तो एक 500 है और अगर मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप 2 येर का सब्सक्रिप्शन ले क्योंकि UPPSC की त्यारी जो है वो काफे अपलाई करें 10 प्रशत आपको डिसकाउंट भी लेगा इसमें आरो यारो यूपी पीसियस प्री मेंस इंटर्वू इवन एसे राइटिंग आंसर राइटिंग सभी के क्लासे यहां पर कराई जाती हैं साथ ही साथ आप देखेंगे तो यहां पर UP SSC के भी कोर्सेस कराई ज जिसमें मैं आपको पूरा इंडियन पॉलिटी मेरे अलमा दोस्तों ताहिर सब हैं इस पूरे फांडेशन बैच में आप देखेंगे हिमांचु थापा जी हैं भारत जी हैं और ओपी चोधरी जी हैं जो आपको एकॉनमी कराएंगे और और भी एजुकेटर हैं सभी दो ती चार फांडेशन बैच हमारे चलते हैं जिसमें आपको प्रारदिक परिक्षा मुख्य परिक्षा और अन्य सभी परिक्षाओं का जितने भी आपके अस्तर होते हैं सभी को इसमें कवर चाब़ किया जाता है दोस्तों आए देखते हैं अगला परसण Green वो देखते हैं यह अधुनी भारत की इतिहाद से हम लोग प्रस्न कर रहे हैं निम्न कथनों पर विचार कीजिए जहाद निर्मार्ट था प्रिंटिंग प्रेस की अस्थापना पुर्थगालियों ने की थी डचों के आगमन के साथ जो है गोथिक अस्थापत्यकला का आगमन हुआ था और तीसरा है मुसली पत्नम और सूरत से पुर्थगालियों द्वारा नील निर्याद किया जाता था इसमें आपको बताना है कौन सा कथन असकते हैं इंग्लिश में देख लेंगे consider the following statement shipbuilding and printing press were established by the पुर्थगीज the arrival of Dutch coincided with the arrival of the gothic architecture और third statement है यहाँ पर third point miss हो गया है Indigo was exported by the पुर्थगीज फाम दर मुसली पत्नम और सूरत which of the above statement is oblique or false तो इसमें आपका उतरवजय का दोस्तों B यानि कि दो और तीन आपके कथन और सकते हैं यानि कि पहला जो है जहाज में shipbuilding और printing press का पुर्थगालियों ने किया था डचो के आगमन के साथ में दोस्तों य पुर्थगीज के आगमन यानि कि यहाँ पर पुर्थगालियों कर देंगे पुर्थगालियों के आगमन के साथ जो है गोथिक अस्था पत्यकला जिसमें आपको सबसे बहतरिन एक्जामपल जो है गुजरात के चर्चेस में मिलेंगे मुसली पत्नम और सूरत से पुर्दगाल का गेम है तो डचों दोवारा जो है नील का निर्यात कि हां मुसलिफ पर्टिनम और सुध से किया जाता था तो ये दोनों ही कथन आपके गलत है यानि कि दो और तीन तो इसको याद कर लिजेगा शिप बिल्डिंग बहुत सारी ऐसी जो चीजे हैं जो कई बार आए हैं अगला प्रस्वन देखेंगे दोस्तों निमलिखित कत्रों पर विचार कीजे फ्रांसिस केरोन उनकी अध्यक्षता में 1666 में इस्वी में एक दल भारत आया था फ्रांसिसी भ्यापारी भारत में यूरूपिय देशों के क्रम में सबसे अंत में आया थी औ यह तीन स्टेटमेंट हैं आए इंगलिश में देखें लितने हैं दोस्तों था इस्टेटमेंट आपको बताना है इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही है तो तीसा इस्टेटमेंट ने देखेंगे आपका सही उपतर होगा यानि कि सभी कसन यानि कि फ्रेंसिस करौन के अदिक्सा में 1660 में एक इसाई दल भारत आया था फ्रांसिसी दल फ्रांसिसी भ्यातारी जो भारत में यूरोपी देशों के क्रम में सबसे अंत में आया थे तो इसका एक फार्मूला है दोस्तों पूड अंडे फ्राई जो कि मैं लगातार आपको बतार रहाता हूं पूड अंडे फ्राई का मतलब यहां पर है पूर्दगीज यानि कि पूर्दगाली डच अंग्रेज डेनिस और फ्रांसिसी तो यह आपका क्रम हो जाता है सबसे पहले आते हैं पूर्दगीज फिर उसके बाद जो है आएंगे डच उसके बाद इंग्लिश अंग्रेज फि और सबसे लास्ट में फ्रेंच आते हैं तो यह आपका तीनों ही स्टेट्मेट साहिए और ठांसीसक profile प्रेक्टी फ्रांसिसी तो सूरत में अस्थापित कीए तो आपके तीनों स्टेट्मेट साहिए अगला प्रसन देखेंगे धूस्तों यह सभी प्रसन बहुत ही जादा हैं फस्ट जो है करनाटिक यह आंगल फ्रेंज की बात है यहां पर होना चाहिए एंगलो फ्रेंज यहां पर होना चाहिए तो प्रथम करनाटक यूद 747 से 48 तक दिती करनाटक यूद जो है 749 से 54 और वन डिवास का यूद इसमें से कौन सा सही है तो आपको बताना इसमें से कौन सा सही है तो आपका सही उत्तर कमेंड बॉक्स में कर दीजे सही उत्तर होगा दोस्तों ए यानि कि पहला करनाटक यूद जो है वो 1746 से लेकर के 1748 पर हुआ था और ये आडियार यूद के नाम से जाना जाता है फ्रेंच और अंग्रेजों के मद्ध हुआ था और इसमें दूसरा जो करनाटक यूद है 1749 से लेकर चुबन जो है फ्रांस वो अंग्रेजों के मद्ध जो है ये और नेडायक यूद था उसके बाद जो है अंतिन रूप से आप देखेंगे जो टीसरा जो है वांडिवास का यूद जो है 1756 से तिरसट तक ये शाट से तिरसट नहीं है 1756 से लेकर के तिरसट में हुआ था और अंग्रेजों फ्रांस इस्जों को पराजीत कि और लास्क्रम जो है ये आपने देखा था कि計श पूरा यूद समाब्ध होता है और यहीं से फ्रेंज जो है भाग कर चल लाते तो एक और दो आपका स्टेट्मेंट सही है अगला प्रस्न देखेंगे दोस्तों अभी जो UBTSC का रिजल्ट आया है उसको लेकर के बहुत ज़्यादा अफ़ाहें बहुत सारी चीजें चल रहे हैं इस पर हम लोग डीटेल अनालेसिस करेंगे और दोस्तों बेरे द्वारा जो गाइड किये गए आपने देखा था मैराथन वीडियो मेरा देखा ही होगा आप लोगों ने जो 2018 का मेंज दिया था जिन्होंने तो उसमें मैंने चार मैराथन वीडियो बनाये थे और जिससे लगबग जो है 60% जो है टॉपिक कवर हो गए थे हाला कि जो स्केलिंग नहीं हुई है उसके कारण जो है मेरे दवारा गाइड किये गे 250 प्लस स्टुडेंट ने मुखे पर इक्षा लिखी थी लेकिन इसकेलिंग नहों होने के कारण जो है हमों का रिजल्ट बहुत अच्छा नहीं रहा है फिर भी 22 जो है अपीर हुए थे 25 जो है अप English Medium का है, बंदना का, और ये सभी हमारे test series से जुड़े लोग रहे हैं, तो आप लोग भी हमारे त्वारा guidance देने में जो भी आप देखे, पूरी तरीके समय अनगेडमी पर ही गाइड कर रहा हूं, चली अगला प्रसन देखते हैं, प्रसन क्या पाच, गेराल्ड अंगेर यानी बंबई का सनस्थापक इदर दिया गया है, इनके नाम दिये गया उश्आ चाउज और फ्रैंकोमार्टिन, ये इतने जो है नाम दिये गया है, इसमें आपको बताना है कि कौन कहा का सनस्थापक ह ठीक है आपका मिलान करना है तो आपका तो इसमें आपको बताना है कि कौन कौन है गेराल अंगियर फ्रांसिस ले जॉब चारना और ये फ्रैंको मार्टिन एक मिनिट इसको हम लो तो आपका इसमें उत्तर हो जाएगा C यानि कि हम देखेंगे कि आपको सबसे आसान तरीका है कि आपको मिलान करना है तो जॉब चारना जो है वो कोलकता सी का तीन यहां से आप याद कर सकते हैं और फ्रांसिस डे आप देखेंगे ये फ्रांसिस डे जो है वो आपके बंबई और गैरी जो है ये पॉंडिचेरी और मार्टिन जो है कलकता तो ये आपका उत्तर हो जाएगा अगला प्रस्ट में हम देखेंगे दोस्तों कि निम्मिक अपनों पर विचार करें काट्च आमेड़ा काफिला ब्यवस्ता डचोंस ने आरंद की थी ये आपका पहला स्टेट्मेंट है दूसरा स्टेट्मेंट है दोस्तों कि दूसरा स्टेट्मेंट है दोस्तों कि ये ब्यवस्ता डचों ने आरंद की थी और दूसरा है मुगलवासा अकबर जो है काट्च जो है लेना पड़ता था अपर इत्में से कौन सा कथन सकते नहीं है ये आपको बताना है तो आपका सही उत्तर है जाएगा दोस्तों काट्ज व्यवस्ता जो है वो किस ने शुरू की थी तो आपका उत्तर है जाएगा ए ये डचो ले नहीं कुर्दगालियों ने शुरू की थी काट्ज आर्मेडा व्यवस्ता जो है वो किस ने शुरू की थी वो एक प्रकार का दस्तक था ज अगला प्रस्थम देखेंगे दोस्तों, फ्रांसीसियों ने किस संदी द्वारा मदरास अंग्रेजों को वापस लोटा दिया, एक्सला सापेल की संदी, पॉंडिचेरी की संदी, पेरिश की संदी और इन में से कोई ने, तो आपका उत्तर हो जाएगा दोस्तों, कमेंट बॉक्स में अउत्तर जरूब बताया करें, आपका उत्तर हो जाएगा, ए अगला प्रस्थम देखेंगे, नेम ने कत्नों कर विचार कीजिए, वेदरा युद्ध में पराजित द्रचों का अंतिम रूप से भारत में पतन हो गया, वन्डिवास युद्ध में पराजा के साथ साथ जो है, साथ फ्रांसी सी भारतिय ब्यापार से बाहर हो गया, ये दूसरा स्टेट्मेंट है, बुरुब्त कत्नों में से कौन सा कत्न जो है, आसकते है, नहीं सकते है, यानिकी सथ नहीं ही, consider the following statement, thus defeated in the Vedra War, finally fell in India, French got out of India business with defeat of वन्डिवास युद्ध वन्डिवास वार, या battle of वन्डिवास, तो ये आपको बताना हैंग में से कौन सा सही है, अब सकते हैं, यानि कि कौन सा फाल्स है तो कोई भी फाल्स नहीं है आपको उतर हो जाए गड़ी, क्योंकि ये दोनों स्टेटमेंट सही है, वेदरा का युद्ध जो हुआ था वेदरा का युद्ध कब हुआ था, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे और वांडिवाच का युद्ध कब हुआ था अभी मैंने बताया था तो आप जो है कमेंट बॉक्स में जरूर देख ले तो ये वेदरा का युद्ध जो है वा कब हुआ था, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे अभी मैं लास्ट में इसको आपको डिस्क्राइब कर दूँगा तो बंडिवाश का युद अभी हम लोगों ने देखा था तो ये प्रस्न जो है बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है तो हुगली, सूरत, मुसलि, पत्नम, और भडोज आपको उत्तर में बताना है कमेंट बॉक्स में आप लोग ज़रूब है तो पहला जो अरंग्रेजों के भी मुकाबला हुआ था वो हुगली में हुआ था दोस्तों 1686 में यह है कि आपके द्वारा जो है जो भी प्रस्ण अटेम्ट किया जाएं सही किया जाएं और कोशिश यह करना है आपको कि आरो यारो का जो होने जा रहा है एक्जाम उसमें भी नेगटिव बन थार्ड मार्किंग है तो उसमें भी आप ध्यान रखेंगे और तेरा गुना है इसलिए डरने की कोई जरुवत नहीं है फिर भी आपको सतर क्रहने की जरुवत है कि अंधी अंदा दुन दुन वो न करें जहाद निर्मार वो प्रिंटिंग प्रेस लीची संतरा काजू की खेती उपरिक में से कौन सा डचों की देन डच द्वारा कौन यहां पर लाया गय प्रिंटिंग प्रेस अभी आप पीछे के प्रस्न भी अगर आप ध्यान से पड़े होंगे तो उसमें आपको पता चल जाएगा लीची ओरेंच कैश्यू कर्टिवेशन जो है कि यह उपर जो दिये गया है उनमें से कौन डचों द्वारा लाया गया था यह आपको बताना ह इसको पोस्ट करके उत्तर करते हैं यह सामान अदन की सीरीज है दोस्तों इसमें हम लोग 200 से अधिक प्रस्त करेंगे और इसको आप प्रैक्टिस के रूप में ले सकते हैं तो आपका उत्तर हो जाएगा टी कोई भी इसमें सही नहीं है कि जहाज मिर्माड और इसमें आप उनका नाम लिख सकते हैं जैसे तंबाकू कई बार पूछा गया है आपसे आलू के बारे में आपसे पूछा गया है और उसके बाद इन्होंने अनननास, काजू काजू ये सभी जो है फसलें और ये फल जो है ये कौन लाया था तो ये सभी पूर्थगालियों की बेने नाकी डचों की तो आपका उत्तर हो जाएगा डी अगला प्रसन देखेंगे दोस्तों निमलिखित मुगल समराटों को उनकी कारेकाल के अमसार क्रम में लगाई है जहादार शा, फरुक्षियर, अकबर शाह दिती, आलम शाह दिती और अहमज शा, कूट का प्रियोग करके सहित्तर का चैन करें तो आप लोग एक बार करके इसको उत्तर को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजेगा, put the following Mughal emperor in order according to their tenure, जहादार शाह, फरुक्षियर, अकबर शाह दिती, शाह दिती, अहमज शाह, तो इसको हम लोग क्रम में करेंगे, तो जहादार शाह जो है वो आपको सबसे पहले मिलेगा, जहादार शाह का ज शोह 149, शोह तेरा से उननेस, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आहमज शाह जो है तीसरे नंबर पर है, यह उननिस से लेकरे सत्रा सो अड़तालिस से लेकरे 54 टक, और अक्पर शा दिती जो है वो जो है 1806 से लेकर 1837 तर और आप देखेंगे शा आलम दिती जो है वो 1769 से लेकर के 1806 तो आपका करम कौन सा हो जाएगा ये एक, दो तो रहेगा ही रहेगा यानिकि ये दो स्टेटमेंट और Dellब देगा एक, दो, उसके बाद आता है आपका तीन, चार, उसके बाद आता है पाँच ये इसका करम है आपका उत्तर हो जाएगा ये सही उत्तर होगा दोस्तों अगला हम देखेंगे निन्न लिखित कत्म पर विचार कर जी और फरुक्षियर रफिर उद्दरजात अमस्या और मुहमस्या उग्रिप में से कौन मुगल समराटों को सैयद बंदुओं दोरा बनाया गया तो बहुत लंबी कहां ही आपने देखा था कि मेकर के नाम से जाने ज किया था फरुक्षियर दूसरे पर अहमस्या और मुहमस्या तो इन सभी को जो है किसने निख्ट करवाया था सैयद बंदुओं दोरा तो ये हो गया आपका उत्तर हो जाएगा एक दो चार और कौन था एक सासक आप जो हमेंट बॉक्स में बताएंगे एक और सासक था रफियु दर्जाद के बाद जो बना था सीका तेरहबर नमबर का परस्ट देखते हैं दोस्तों इससे पहले एक सामानी से जानकारिया दोस्तों जो कि आप देख सकते है कि बहुत ही बैतरीन फॉन्डेशन बैच हमारे दोरा स्टार्ट किया गया है आप उस बैच से जोड़ सकते हैं जो 16 सेप्टेंबर से यानि की कल से स्टार्ट हो रहा है जिसमें आप अवारे साथ पांच और एजुकेटर हैं जिनको आप वहाँ पर देख सकते हैं जैसे जाविश सर हैं चौधीरी सर हैं भरत जी हैं आप देखेंगे हिमान्शु थापा जी है जो टॉप एजुकेटर है आपके वो सभी रहेंगे और अन्य भी है तो Wednesday से यानि कि कल से टॉप एजुकेटर द्वारा जोए Foundation बैच में आप देखेंगे दोस्तो प्री मेंस सभी आपके answer writing से भी प्रस्ण कराये जाएंगे और बहुत ही डीटेल एनालिसिस की जाएगी एक और बैच नौ से त्मबर से शुरू हो चुका है उसको भी आप जॉइन कर सकते हैं दोस्तों UPSI के लिए भी बैच हम लोगों द्वारा लाया गया है चोबिस अगस से जिसमें अने एजुकेटर हैं अगिनो जी हैं गोविन जी हैं विंस चौदी और सारांज जी हैं यह आपको कराएंगे घर बैठे आप त्यारी कर सकते हैं दोस्तों अने एकडमी के साथ जिसमें टॉप एजुकेटर आपको मिलेंगे हर तीसरी क्लास लिए लाइब डाउट क्लेरिंग सेसंस होती हैं 17 रुपए आपको पूर डिक हर्च करने पड़ते हैं अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो आप 350 पर मंद दे करके इसको अवेल कर सकते हैं और दोस्तों जब भी यह कोर्स जोईन करें तो आप अभियान सिविल सर्विसेस कोर्ड जरूर अप्लाई करें क्योंकि दोस्तों मेरे द्वारा गाइड कियेगे 2018 में फाइनली 9 सेलेक्शन हुए हैं दोस्तों फाइनली 9 सेलेक्शन हुए हैं और 42 सेलेक्शन जो है आरो यारो के मेरे द्वारा गाइड किये हुए प्री मेंस द्वारा इस्ट्वेंट इसमेंज चैनित हो चुके हैं जिनके इंट्रव्वु जल्दी हम इसी यूटूब चैनल पे ले आएंगे आरो यारो UPCS Pre, UPCS Mains, Answer Writing यसे राइटिंग सभी कोर्स मेरे द्वारा कराये जाते हैं दोस्तों दो साल की फीज जो है मात्र 7500 रूपए हैं और एक साल की फीज जो है वो 6300 है और आप देखेंगे शिक्स मंस की फीज जो है वो क्या 500 है तो मैं आपको recommend करता हूँ कि पच्छतर सौ दे करके दो साल की फीस आप अवेल कर सकते हैं और दो साल में आपका पूरा कोर्स कंप्लीटर दिया जाएगा पांच बजे पाड़े आप जो है मुझे फॉलो कर सकते हैं अनकेडमी पे जिस पर मेरा कोर्स मिलेगा अगर आपको हमारा तरीका अच्छा लगता ह प्लस पर आएंगे दोस्तों जादू ही तरीके से हम लोग वहाँ पर क्लास लेते हैं आपको बहुत सारा इंट्रेक्शन होता है जो लोग भी प्लस पर हैं वो लोग आपको पताएंगे तो आईए देख लेटे हैं कुछ और प्रस्ण हैं उन और प्रस्णों को तो इन प्रस्णों के साथ ही दोस्तों हम लोग तैयारी को अपने जारी रखेंगे तो अगला प्रस्ण है प्रसंत्या 13 निमलिखित युगमों में कौन सा जो है सही या सही है लंपट मुर्ख जहादार्शा शाजहादिती रफी उद्दौला और ग्रिडित कायर्ज है वो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सही है विच आप दो फॉलंग कैस आर्थ करेक्टली मैच लस्टफुल फूल यानि कि लंपट मुर्ख जो बोला जाता है जहादार्शा साजहादिती को रफी उद्दौला और हेटफुल कावर्ड जो है वो ग्रिडित कायर जो है फरु अगला प्रस्न देखेंगे दोस्तों मेरे साथ जुड़ने के लिए आप अभियान सिविल सर्चिस कोड जरूर अपलाई करें दोस्तों मेरे परस्नल गाइडेंस और एक्स्टा जो है चीजे आपको बहां पर मिलेंगी आप मुझे कभी भी कॉल कर सकते हो बहुत सारा इंफ अपर होलिंग दठाइडल सेयद बहादूसा तो इसमें आपको बताना एंब में से कौन है तो आपका सही उत्तर होगा दोस्तों बहादूसा प्रथम बहादूसा प्रथम ने सेयद की उपादी धारान की थिये और इसके बाद हम लोग देखेंगे डच शिस्ट मंडल को जो दरवार में आया था जेश्वा केटलर जो है जो डच जो है शिस्ट मंडल का यानि कि जोश्वा केटलर ऑफ दच कोर्टीजन केम तु दे कोट आप विच मुगल एंपररर बहादूसा प्रथम जहादार शा तो फरुक्षियर और इन में से कोई ने तो आप देखेंगे 1711 म में दोस्तों बहादूर साथ प्रथम के कारेकाल में डच शिस्ट मंडल जो है जो है जोश्वा केटलर के समय में आया था तो ये रही पूरी जानकारी दोस्तों और ये सीरीज पूरी चलती रहेगी इसको फोलो करने के लिए 7 पीम पे डेली आप जो है मुझ से जूड सकते हैं तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों सुस्तर ये मस्तर ये बेस्तर ये